हेलो दोस्तों मैं आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ ट्रेडिंग लैब चैनल पर दोस्तों मेरे पास बहुत सारे कॉमेंट्स आए कि इंट्राडे में हम लॉसस को कम कैसे करें लॉसस अवाइड कैसे करें इसके उपर मैंने पहले वीडियो भी बनाया था कि लॉसस को कम कैसे करते हैं लेकिन मुझे लगता है कि लॉसस इंट्राडे में जो लॉसस या ट्रेडिंग ऐसा बिजनस अगर आप देखें तो उसमें जो भी लॉसस होते हैं वो लॉसस की अंडस्टेंडिंग उसकी समझ आपको होनी बहुत जरूरी है अगर वो लॉसस की समझ आपको है तो आप प्रॉफिट जरूर बनाएंगे मार्केट में प्रॉफिट जरूर आपको होगा प्रॉफिट होना देखें लॉसस अगर आप को मैनेज करना आप सीख तो profits आपको automatically होगा profits आप automatically होगा ही होगा आपको उसके लिए effort नहीं करना पड़ेगा सबसे बड़ी चीज ही market में losses को carry करना और losses को manage करना होता है अब मैं आपको यहाँ पर यह देखिए मेरे पास एक image है और यह बहुत ही अच्छी image है इस image के माध्यम से मैं आपको यह बताऊंगा कि जो अच्छे loss होते हैं और जो खराब loss होते हैं वो क्या market में क्या होते हैं कैसे हम उसको differentiate करते हैं कैसे हम उसको अलग करते हैं अभी तक आप losses समझ रहे हैं कि कोई भी जो loss हो रहा है या आपने market condition को evaluate सही नहीं करा या आपने random तरीके से entry ले ली जो भी कारण रहा तो आपको loss यह वाला market में आपका stop loss हो गया तो सबसे पहले आप यह देखिए कि losses होते कितने type के हैं दो type के होते हैं losses एक होते हैं देखिए ऐसे losses होते हैं जो की आपको avoid करने हैं वो left side में हैं यह होते हैं dumb losses और unforced errors यह वाले losses जो होते हैं यह चीजें आपको नहीं करनी यह good losses होते हैं यह वाले losses अगर आप यह वाली चीजें करने के बाद आपको अगर losses होते हैं तो यह वाले losses good losses में count होते हैं सबसे पहला होता है adding to a loser जब भी आपने entry ली माल लीजिए आपने यहां पर देखा कि यह pivot line माल लीजिए यह वाला trade देखते हैं कि आपने देखा कि यह pivot line के ऊपर काफी अच्छा rest कर रहा है ठीक है pivot line के ऊपर support ले रहा है और market जो है वो consolidate भी हो गई है पिछले दिन trend मेरा तो आपने यहां पर long की entry create कर ली without confirmation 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 नहीं था आपके पास कि इसने जो है इस range को break करा range breakout दे रहा है कोई confirmation नहीं था आपने सिर्फ long की blindly entry create कर ली और यह stock जो है यहां से भी नीचे चला गया और आपका stop loss माल लीजिए पिछले दिन के super trend के नीचे था ठीक है तो आपने क्या करा कि जब यह नीचे जा रहा था तो आपने और stocks buy कर लिए यह नहीं करना दोस्तो जो आपकी losing position हो रही है जो आपकी position जो आपका stock आपके favor में नहीं गया उसमें आपने add नहीं करने रूल है आप यह adding to a loser आपको नहीं करना है इससे आपको जो loss हो रहा है यह आपका खराब loss में count होता है दूसरा है break rules अगर आपने कोई rule बना रखे हैं अपने की मेरे को entry जो है यह वाले criteria के उपर लेनी है यह वाली moving average के उपर लेनी है तो वह अपनी entries जो है आप उसको violate नह ही करनी है और too much risk मैंने जैसा पहले भी बताया था कि हर trade में आपको risk एक जैसा लेना है एक equal amount का risk लेना है position sizing का जो मैंने आपको video दिया था आप वो video देख सकते हैं कि position sizing का मैंने आपको बताया था कि आप कितने stocks जो है buy कर सकते हैं यहां पे वो video आपको मिल जाएगा position sizing का आ और ये वो उसमें मैंने position sizing आपको calculator भी बताया था वो आपको वो भी आप use करना करिये तो आपको same amount of risk लेना है widening or stop loss मतलब यह होता है कि आपने stop loss लगा दिया और आप stock आपके favor में नी जा रहा है हिट ना हो जाए और आप उसको और नीचे ले गए फिर price आपके stop loss के और पास आ गया फिर आप अपने stop loss को और नीचे ले गए तो आप losses को जादा कर रहे हैं तो यह dumb losses और unforced losses होते हैं यह losses खराब losses हैं यह नहीं लेने यह note कर लो इसका image का screenshot ले लो अपने pass रख लो notice board पे लगा लो तो यह आप stop loss वाइड नी करेंगे अब पांचवा है कि आप अगर अपने stop loss को बहुत जल्दी ट्रेल करके उपर ले आते हैं आपको ट्रेल करना है रूल के हिसाब से जो मैंने super trend बताया था super trend से ट्रेल करना है trailing stop loss trailing stop loss अलग से एक topic है वो मैं अलग से cover करूँगा लेकिन आपको जो stop loss ट्रेल करना है वो रूल के हिसाब से ट्रेल करना है अब good losses कब होते है जगार आप rules follow कर रहे थे तो और अगर आपको loss हो गया तो वो good loss में count होता है उससे घवराने की जुरत नहीं है रूल को follow करोगे तो वो losses छोटे-छोटे losses cover होके जो है वो profits में आप बहुत जल्दी आ जाओगे और setting a stop अगर आपने stop loss लगाया है और आपको loss हो गया तो आपको डरने की जुरत नहीं है क्योंकि और stop loss जो आपने rules के according लगाया जो भी ATR based rules हो गया है जो भी rules आप follow कर रहे ह high low based stop loss लगा रहे है range के उपर नीचे लगा रहे है या फिर किसी level के नीचे उपर लगा रहे है तो आपने अगर कोई rule follow अगर के stop loss लगाया है और वो hit हो गया तो वो आपका good losses में count होता है उससे डरने की जुरत नहीं है आप उस rules को follow करते रही है बस position sizing मैंने अभी बता दिय या position sizing हमेशा correct करिए हर trade में equal amount of risk जो है वो करिए taking the loss अगर आप loss लेने से नहीं डर रहे हैं widening नहीं कर रहे है और stop loss को रखा हुआ है और आपका वो hit हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं आप अगर market में जो बंदा loss नहीं ले सकता वो profit भी नहीं ले सकता छोटे loss market में होते हैं लेकिन वो छोटे-छोटे losses एक बड़े move जो है वो cover कर देती है लेकिन अगर आप ये left वाली follow करेंगे तो यहां पर आपको profit छोटे-छोटे होंगे और losses बड़े होंगे तो overall आप loss में रहेंगे समझ में आ रहा है moving on का मतलब यह है कि अगर एक loss हो गया तो आप उस पे ठहर नहीं जाते आप उसको पे रुक नहीं जाते अपने आपको मायूस नहीं करते और दूसरे trade का wait करते हैं जैसा कि देखे कल मैंने एक call दी थी उसमें stop loss हो गया लेकिन हमें पता है कि आगे आने वाली opportunity का wait करेंगे और हमारे system इतना strong है कि वो cover हो जाएगा आप देखेंगे कि 20% of the time मेरे जो भी calls होती है telegram channel पर उसमें stop loss होते हैं 80% of the time आपको अच्छी move मिलती है तो अच्छी move आपको वो चोटे-चोटे losses cover कर देती है 100% of the time बड़े से बड़ा trader भी profitable नहीं रह सकता आप किसी भी trader का इतिहास उठा के देख लीजिए जैसी लेवर मूर सबसे बड़े trader हुए हैं उनके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था और आप कोई भी trader उठा लीजिए राके जुन जुन वाला उठा लीजिए जो long term investing करते हैं उनके भी अगर वो long term 10 stock में investing कर रहे हैं तो वो 10 के 10 winners नहीं होंगे लेकिन उनको ये पता है कि जो 6 winners होंगे वो चार ज होटे होंगे और profits होंगे तो वो बहुत बड़े wide होंगे ये rule आप दिमाग में बिठा लो ये वाली image आप save कर लो और इसको daily देखो follow करो आपको एक अच्छा professional trader बनाना मेरा aim है और मैं आशा करता हूँ कि आपको ये चीज़े समझ में आ रही है practical way में मैं आप ये एक एक च सब्सक्राइब कीजेगा बेल आइकन को प्रेस कीजेगा ताकि मेरे वीडियो आपको सबसे पहले मिलें और जाद से जाद अपने दोस्तों में शेयर कीजेगा थैंक्यू दोस्तों